तो आज जो अपना टॉपिक है यार True Engineer की वीडियो के अंदर हम जो डिस्कस करेंगे वो types of Operating System करेंगे, ठीक है। एंड बहुत सारे टाइप्स के Operating System होते हैं, बट हम जो पढ़ाएंगे आपको वो स्टैंडर्डली एकदम बेसिक से शुरू करेंगे। और हो सकता है कि आप यहाँ पे जो फर्स्ट पढ़ रहे हो वो शायद आप सेकंड थर्ड में पढ़ो या फिर ऐसे करके अलग अलग टाइप्स में पढ़ रहे हो, ठीक है। बट जो कॉन्सेप्ट है जो सीखने का आपको मिलेगा वो line by line true engineer को फॉलो करोगे तो ज़्यादा ईजी पड़ेगा, ठीक है। मैं नहीं कह रहा आप कहीं से पढ़ो, एकदम बस आपके दिमाग में सेट होना चाहिए, ठीक है। तो अपना यही टारगेट होना चाहिए। तो आज हम जो पढ़ रहे हैं पहला operating system which is called single process operating system या सिंगल प्रोसेसिंग Operating System. तो नाम से क्या समझ में आ रहा है कि यार सिंगल है प्रोसेस, अब एक ही प्रोसेसर होगा, ठीक है। प्रोसेसर क्या होता है? सीपीयू। सीपीयू का क्या नाम है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो वो एक ही है। अब यार ये जो डायग्राम है उससे सीखते हैं थोड़ा सा, और डायग्राम थोड़ा सा ब्लर है तो मैं अगर आपको ध्यान से समझा दूँ एक एक चीज़, तो ये जो पार्ट दिख रहा है this is your application one. कुछ भी एप्लीकेशन हो सकती है, एप्लीकेशन की जगह आप प्रोग्राम लिखोगे तो भी समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। तो ये सारी मल्टीपल एप्लीकेशंस हैं, ठीक है। ये एंथ नंबर की एप्लीकेशन है या प्रोग्राम्स कह सकते हो। तो कुछ प्रोग्राम होंगे जैसे कि आप एक टैब में मेरी वीडियो देख रहे हो, ठीक है। दूसरा प्रोग्राम होगा कि आपने कुछ और खोल रखा हो लैपटॉप में, ऐसे मल्टीपल प्रोग्राम्स हैं। क्लियर बात? तो प्रोग्राम्स कह लो, प्रोसेस कह लो, ये चीज़ है। और ये बीच में पड़ा है अपना Operating System, ठीक है। डायग्राम समझना मज़ा आ जाएगा। और लास्ट में क्या पड़ा है? प्रोसेसर, ठीक है। अब ये जो प्रोसेसर है वो क्या है? सिंगल है, सिर्फ एक ही प्रोसेसर है। या फिर प्रोसेसर की जगह पे आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, सीपीयू भी लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो प्रोसेसर कह लो या सीपीयू कह लो, तो यहाँ पे क्या है, सिंगल प्रोसेसर है। तो ये जो डिनोट कर रहा है वो इसी को डिनोट कर रहा है। क्लियर हो गई बात? तो इससे क्या समझ में आ रहा है कि मल्टीपल एप्लीकेशंस हैं या मल्टीपल प्रोग्राम्स को रन करना है आपको, सिर्फ वो सिंगल प्रोसेसर से ही रन हो पाएगा। ये बहुत पहले यूज़ हुआ करता था सिंगल प्रोसेसिंग या फिर सिंगल प्रोसेस Operating System. क्यों भैया ऐसा क्या? क्योंकि यार इसमें बहुत सारी दिक्कतें हैं, ठीक है। पहली दिक्कत क्या है, मान लो यहाँ पे जो एप्लीकेशन टू पड़ा है उसको एग्जीक्यूट होना है और उसको एग्जीक्यूट होने के लिए जो टाइम लग रहा वो लग रहा टू सेकेंड। और ये जो पहला एप्लीकेशन है या पहला प्रोग्राम है उसको आ, मतलब रन होने में लग रहा है टेन मिनट्स, जो अभी अपन ने पिछले समझा था गोल्स ऑफ Operating System में प्रोसेस के स्टार्वेशन वाला पार्ट, ठीक है। तो अगर ऐसी कुछ प्रोसेस आ रही तो फिर दिक्कत ही है, क्योंकि यार ये दस मिनट का इधर इंतज़ार करेगी, फिर इसको दो सेकंड के लिए ही रन होना था, तो फालतू का दस मिनट क्यों वेट करना, ठीक है। अब जैसे कि अभी यहाँ पे आपको लेफ्ट राइट हैंड साइड में अभी क्या मिला था, एक पॉपअप मिला था, ठीक है। तो पॉपअप क्या दिखा रहा था, वो पॉपअप भी एक तरीके का प्रोग्राम ही हुआ, ठीक है। तो जो पॉपअप अभी आया था मेरे स्क्रीन में, तो वो पॉपअप क्या दिखा रहा था, वो था भैया प्रायर हाई प्रायोरिटी का था, ठीक है। एक जगह पे अपनी एक विंडो पे मेरी मेरी जो वीडियो है उसमें एक विंडो पे ये खुला है जिसमें मैं आपको समझा रहा हूँ वाइट पेज, ठीक है। और नीचे क्या आया, पॉपअप आया। तो पॉपअप क्या है, हाई प्रायोरिटी जॉब है। पॉपअप क्या है भाई, हाई प्रायोरिटी जॉब है।
ठीक है। पॉपअप जो अभी आया था थोड़ी देर पहले वो क्या था, हाई प्रायोरिटी की जॉब थी, ठीक है। अब हाई प्रायोरिटी की जॉब एग्जीक्यूट होनी चाहिए टाइम पे, पर इधर टाइम लग रहा है दस मिनट, इधर दो पाँच जितने भी सेकंड लग रहे हैं। अब मान लो इसको भी पॉपअप तुरंत ही डालना, ठीक है, तो वो क्या करेगा, इस वाला जो टाइम है इसको स्टॉप कर देगा इस एप्लीकेशन को और तुरंत पॉपअप दे देगा। तो ये प्रोसेस सिंगल में काम नहीं हो रही थी, सिंगल प्रोसेसर में ये काम नहीं हो पा रहा था कि पॉपअप या जो हायर प्रायोरिटी की जॉब थी वो एग्जीक्यूट नहीं हो पा रही थी, ठीक है। तो that's why single processing operating system आज के टाइम पे यूज़ नहीं होता। आज के टाइम पे मल्टी प्रोसेसिंग या मल्टीटास्किंग प्रोसेसर्स यूज़ होते हैं और अच्छे खासे और अच्छे प्रोसेसर यूज़ होते हैं। तो वहाँ पे सिंगल प्रोसेसर का काम समझ में आ गया क्या दिक्कत हुई, एकदम करेक्ट टाइम पे मेरे को पॉपअप भी दिखा जिससे कि मैं आपको समझा सका। अब पॉपअप का जो काम है वो भैया कि आपको वार्निंग देना या फिर कुछ भी चीज़ें हो रही हैं आपके विंडो में, ठीक है, वो सब बताना, नोटिफिकेशंस देना, तो ये सारा काम है पॉपअप्स का। मतलब ये सबसे हाई प्रायोरिटी जॉब्स हैं। इनका मतलब ये है कि यार ये आपको एक मतलब जो बंदा एप्लीकेशन चला रहा है या ब्राउज़र में जितने सारे प्रोग्राम्स को रन कर रहा है एट अ टाइम या कोई सा भी एक रन कर रहा है एट अ टाइम, तो उसको पता चले कि यार ये भी उसके पास नोटिफिकेशन आना चाहिए कि इसमें ये दिक्कत आ रही है, ठीक है। एंटीवायरस का पॉपअप हो सकता है, विंडोज़ का हो सकता है या किसी और चीज़ का हो सकता है, या तुम्हारे जिस सिस्टम का, जैसे मेरा डेल का पॉपअप था, ठीक है, डेल का लैपटॉप है, तो इस तरीके से पॉपअप आ सकता है। अब इसमें सबसे बड़ा डीमेरिट यही है सिंगल प्रोसेस Operating System का, ये ओल्ड वर्जन था तो इसमें बहुत सारे डीमेरिट्स थे, ठीक है। इसमें सिर्फ और सिर्फ एक प्रोसेसर है। अच्छा, इसकी डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। तो इस प्रोसेसर के अंदर क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रोसेसर है, ठीक है, only one processor, only one CPU है जो कि ये दिख रहा। अब एक ही सीपीयू है तो भाई इतनी सारी प्रोग्राम आपको एग्जीक्यूट करना, तो सबसे दिक्कतदायी काम क्या होगा इससे, इससे क्या समझ में आ रहा है, एक सीपीयू होने से आपको बहुत सारी दिक्कतें हो सकती है। सबसे पहला कि ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होगा, ठीक है, टाइम कंज्यूमिंग चीज़ें कर देगा। कैसे टाइम कंज्यूमिंग होगा भैया, यहाँ पे अगर देखो तो ये दस मिनट का काम है। अब यहाँ पे मल्टीपल सीपीयू लगे होते हैं या मल्टीपल प्रोसेसर होते हैं, तो एक इस एप्लीकेशन को रन कर रहा होता, दूसरा पैरेलली दूसरे को रन कर रहा होता, तो इसमें जो टाइम था वो कम से कम लग रहा होता, बट यहाँ पे टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो टाइम कंज्यूमिंग है या फिर टाइम ज़्यादा लग रहा है because of one processor, one processor होने के कारण ये दिक्कत दे रहा है। मल्टीपल प्रोसेसर होते हैं तो हर एक प्रोसेसर या फिर ओएस कुछ इस तरीके से आपको एप्लीकेशन को प्रोसेसर अलॉट कर रहा होता, जिससे कि यार ये प्रोसेसर इस एप्लीकेशन को रन कर रहा है तो अगला किसी और को रन कर रहा होता, एंड इस तरीके से काम आपका आसान हो जाता और आपको पता भी नहीं चलता कि किस टाइम पे क्या हो रहा है, ठीक है। आज के टाइम पे जो एक्चुअल प्रोसेसर यूज़ होता है वो इसी टाइप के होते हैं जिसमें मल्टीपल प्रोसेसर होते हैं, और आप देखोगे कि आप मल्टीपल चीज़ें रन कर रहे होते हैं तो लैग फील नहीं होता आज के टाइम पे, ठीक है। जितने भी नए सिस्टम्स हैं, नए सॉफ्टवेयर्स या नए लैपटॉप अगर आप देखोगे, नए फ़ोन्स देखोगे तो उसमें लैग कम से कम होने लग गया। पहले में बहुत ज़्यादा लैग होता था, पहले आप गूगल खोलते तो आपको भाई जो ब्राउज़र है उसमें क्लिक करते फ़ोन से तो उसी को ओपन होने में दो पाँच सेकंड लगते हैं, बट अभी के इंस्टेंट फ़ोन, अभी नए नए फ़ोन जो है उसमें इंस्टेंट ओपन हो जाता है, ठीक है, क्योंकि मल्टीपल प्रोसेसर्स के होता है।
तो Operating System मैनेज कर रहा होता है कि यार इस प्रोग्राम को या इस एप्लीकेशन को रन कर रहा है, जैसे अपन ब्राउज़र ओपन करें, फेसबुक ओपन करें, कुछ भी, तो वो तुरंत ही ओपन हो जाता है क्योंकि वहाँ पे जो प्रोसेसर है अच्छे खासे हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी चीज़ क्या है इसमें कि ये सिंगल प्रोसेसर था। दूसरा एक और डिमेरिट है कि इसमें सिर्फ एक ही प्रोसेस एग्जीक्यूट होती है एक ही टाइम पे। ये लिखा है only one process can be executed at a time. मतलब जैसे कि मैं अभी आपको समझाता हूँ, ठीक है। इसका कलर ले लेते हैं ग्रीन। अगर एप्लीकेशन वन या प्रोग्राम वन एग्जीक्यूट हो रहा ना, तो मैंने बता दिया उसको लग रहा है दस मिनट, तो पूरा ही रन होगा वो, दस मिनट तक रन होगा, बाकी ये सब वेटिंग में रहेंगी, ठीक है। इससे क्या दिक्कत होगी, इससे दिक्कत ये होगी कि यार जो हाई प्रायोरिटीज़ हैं, जॉब है, ठीक है, इससे दिक्कत कुछ इस प्रकार हो रही कि जो हाई प्रायोरिटी की जॉब है वो दिक्कत कर देंगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं हाई प्रायोरिटी वाली जॉब्स को दिक्कत हो सकती है। जो अभी अपन ने समझा था, जैसे कि यहाँ पे पॉपअप आया था, तो इन नए सिस्टम में पॉपअप आ जाता है तुरंत ही, सारे प्रोग्राम तब भी रन करते हैं प्रॉपरली। बट सिंगल प्रोसेसर में क्या होगा कि यार अगर ऐसा हाई प्रायोरिटी जॉब आ जाए, जैसे एंटीवायरस की जॉब हो जाए, तो वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाती थी जब तक स्टार्टिंग के प्रोग्राम्स या स्टार्टिंग के जॉब्स या स्टार्टिंग के प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाते एग्जीक्यूट होते होते, तब तक दूसरा एग्जीक्यूट नहीं हो सकता। तो इसमें ये लिखा है कि एट अ टाइम सिर्फ एक ही प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी। तो ये बहुत बड़े बड़े डिमेरिट्स थे, इसीलिए आज के टाइम पे ये सब यूज़ नहीं होते। तो पहले यूज़ हुआ करते थे, अब आपके माइंड में डाउट होगा भाई पहले यूज़ हुआ करते थे, भाई पहले कुछ था ही नहीं, ठीक है, धीरे धीरे ही करके सारी चीज़ें इंप्रूव होती हैं, ठीक, वही बात है, ओके। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो इसीलिए पहले सिंगल प्रोसेस से ही स्टार्ट हुआ था। अगर आप लोग बहुत पहले से जाओगे तो सिंगल प्रोसेसर ही यूज़ हुआ करते थे बहुत पहले पहले, ओके।